हेलो नमस्कार स्टूडेंट, मैं abhishek bhargava, bhargava classes के इस youtube channel में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। आज का जो हमारा वीडियो का टॉपिक है वो है पद्म पुरस्कार 2021, जिसकी घोषणा जो है वो कर दी गई है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा याद करना, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। यहाँ से एक से दो नंबर के क्वेश्चन जो है वो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आगामी जो भी आपका एग्जाम होने वाला है वहां पर यहाँ से एक से दो क्वेश्चन जो है वो पूछे जाएंगे। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। बहुत छोटा और बहुत शॉर्ट में जो है वो आप लोगों को बताया गया है, कितने लोगों को दिया गया है, कौन-कौन सा जो अवार्ड जो होता है इसके अंदर में वो इंपॉर्टेंट होता है, वो सारा कुछ मैं आपको यहाँ पर डिटेल में बताने वाला हूँ। उसके बाद हम कुछ प्रश्न करेंगे एमसीक्यू वाले, ठीक है, इसी बेस पे, ठीक है। तो शुरू से लेकर लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। और एक बात कहना चाहूंगा आप सभी से कि अगर अभी तक आप लोगों ने bhargava classes के इस youtube channel को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल का आइकन जरूर प्रेस करिएगा ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलता रहे। यदि नोटिफिकेशन नहीं मिल पा रहा है तो आप लोग bhargava classes के टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां पर आपको वीडियोस देखने के लिए मिल जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पद्म पुरस्कार। तो देखिए, भारत रत्न के बाद देखिए आप सभी को मालूम होगा कि जो सर्वोच्च नागरिक सम्मान है वो है पहले नंबर पर भारत रत्न। ये आपको याद रखना है हमेशा कि पहले नंबर पर कौन सा है, तो पहले नंबर पर है भारत रत्न। अब उसके बाद में ये जो पद्म पुरस्कार आते हैं ना, यहां से उनका जो है श्रृंखला चालू होता है। जैसे पहले नंबर पर है भारत रत्न, दूसरे नंबर पर है padma vibhushan, तीसरे नंबर पर है padma bhushan और चौथे नंबर पर है padma shri. तो ये नंबर आपको भी याद रखना पड़ेगा कि ये दूसरे नंबर पर है, ये तीसरे नंबर पर है और ये चौथे नंबर पर है, ठीक है। पहले नंबर पर कौन सा आता है? भारत रत्न, दूसरे नंबर पर padma vibhushan, तीसरे नंबर पर padma bhushan और चौथे नंबर पर padma shri. तो ये सीक्वेंस जो है ना, ये आप पहले एक बार याद कर लीजिए, क्योंकि यहीं से सारा क्वेश्चन जो है वो आपको समझ में आने लगेगा, नहीं तो आप कंफ्यूज हो जाएंगे कि कहां से क्या चीज हुआ, ठीक है। तो ये याद हो गया होगा आपको। तो चलिए देखते हैं। देखिए इस बार जो है वो सात हस्तियों को, मतलब ये जो सात है ना, जीरो सेवन, सात हस्तियों को जो है वो padma vibhushan, मतलब कि दूसरे नंबर का, ठीक है, दूसरे नंबर का जो नागरिक सर्वोच्च सम्मान होता है उसमें दूसरा नंबर का कौन सा होता है? padma vibhushan. तो सात हस्तियों को जो है वो padma vibhushan दिया गया। तीसरे नंबर पर आता है padma bhushan, तो दस को जो है वो, ये देखिए डाटा याद रखना है आपको, सात को जो है padma vibhushan, दस को जो है वो padma bhushan और एक सौ दो लोगों को padma shri पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। यहां तक याद हो गया आपको। देखिए यहां पर जो है ना padma vibhushan के आगे आप लोगों को जीरो सेवन करना है, ठीक है, padma bhushan के आगे आप लोगों को क्या करना है, दस करना है, और padma shri के आगे आपको क्या करना है, वन जीरो टू करना है, ठीक है। ये एक सीक्वेंस है जिससे आपको याद हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि यही जो है एग्जाम में पूछा जाता है। उसके बाद आता है आपका एक और इंपॉर्टेंट डाटा, वो कहलाता है सोलह हस्तियों को पद्म पुरस्कार जो है वो मरणोपरांत प्राप्त करने का घोषणा किया गया है। तो सोलह नंबर भी और आपको याद करना पड़ेगा कि सोलह लोगों को मरणोपरांत पद्म पुरस्कार, पद्म पुरस्कार के अंदर में आता है padma vibhushan, padma bhushan और padma shri. ठीक है, तो पद्म पुरस्कार जो है वो 16 लोगों को मरणोपरांत देने की घोषणा की गई है। अब ये हो गया इंपॉर्टेंट डाटा, ये याद कर लीजिए, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गणतंत्र दिवस की पूर्व संध्या यानी कि 25 जनवरी 2021 को पद्म पुरस्कार 2021 का घोषणा कर दिया गया है। इसके तहत किसी खास क्षेत्र में विशेष योगदान देने वाले नागरिकों को तीन श्रेणियों में padma vibhushan, padma bhushan और padma shri से सम्मानित किया जाता है। जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे, बाला सुब्रमण्यम, सैंड कलाकार सुदर्शन साहू, पुरातात्विक बीबी लाल को padma vibhushan से सम्मानित किया गया है। ये कुछ इंपॉर्टेंट नाम है, इनके बारे में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि इनको क्या अवार्ड मिला है, ठीक है, कौन सा सम्मान दिया गया है, क्यों दिया गया है, वो आगे हम लोग जानेंगे। ठीक है, आगे देखते हैं। अब देखिए, इस बार जो है सात हस्तियों को padma vibhushan, दस को padma bhushan और 102 को padma shri पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। ये पॉइंट को एकदम रट डालिए, याद कर लीजिए। और 16 हस्तियों को मरणोपरांत पुरस्कार देने की घोषणा की गई। अब यहीं से देखिए आपका एक से दो नंबर का क्वेश्चन ना मेरे ख्याल से बन जाएगा, तो ये आपको याद रखना है। ठीक है, अब आते हैं padma vibhushan होता क्या है। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा जान लीजिए। तो padma vibhushan जो है, padma vibhushan सम्मान भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाला दूसरा उच्च नागरिक सम्मान है। ये मैंने आपको बता दिया था, ये दूसरा उच्च नागरिक सम्मान है। पहला कौन सा होता है? तो पहला होता है भारत रत्न। ठीक है, भारत रत्न जो होता है पहला, दूसरा होता है padma vibhushan. तो देखिए यहां पर लिखा गया है कि देने वाला दूसरा उच्च नागरिक सम्मान है जो कि देश के लिए अनैतिक क्षेत्रों में बहुमूल्य योगदान के लिए दिया जाता है। यह सम्मान भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। इस सम्मान की स्थापना जो है वो 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। भारत रत्न के बाद यह दूसरा प्रतिष्ठित सम्मान है। तो ये इतने पॉइंट याद रखना है। अब जो पद्म पुरस्कार है ना, उनकी घोषणा की गई थी जब उनकी स्थापना मतलब की गई है उन्नीस सौ चौवन को, ये भी आपको याद रखना है। और ये अवार्ड जो है वो देता कौन है? तो वो देता है भारत का राष्ट्रपति। तो ये दो चीजों को यहां से याद कर लीजिए ताकि आपको कंफ्यूज ना हो, ठीक है, कंफ्यूजन ना हो। तीसरा जो होता है वो होता है padma bhushan. तीसरा मैंने क्यों बोला? क्योंकि पहले नंबर पर हमेशा आता है भारत रत्न, दूसरे नंबर पर padma vibhushan, तीसरे नंबर पर padma bhushan. तो ये अब अभी तक तो याद हो गया होगा इतने बार बोलने के बाद में। तो padma bhushan जो है सम्मान भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाला तीसरा सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जो देश के लिए बहुमूल्य योगदान के लिए दिया जाता है। भारत सरकार द्वारा दिए जाने वाले अन्य प्रतिष्ठित पुरस्कारों में भारत रत्न, padma vibhushan, padma shri का नाम लिया जा सकता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है।
padma shri, अब ये कौन सा नंबर का है? तो आप सभी को मालूम पड़ गया, अब ये चौथे नंबर का है, क्योंकि पहले नंबर पर कौन सा है? भारत रत्न, ठीक है, वहीं से याद होगा आपको बार बार बोलने के बाद, ठीक है। पद्मश्री यानी पद्मश्री या पद्मश्री इसको कहते हैं, भारत सरकार द्वारा आमतौर पर सिर्फ भारतीय नागरिकों को दिए जाने वाला सम्मान है। ये क्वेश्चन एक बार पूछा गया है, इसलिए याद रखिएगा कि ये सिर्फ भारतीयों को दिया जाता है पद्मश्री, जो जीवन के विभिन्न क्षेत्रों जैसे कि कला, शिक्षा, उद्योग, साहित्य, विज्ञान, खेल, चिकित्सा, समाज सेवा, सार्वजनिक जीवन आदि में उनके विशिष्ट योगदान को मान्यता प्राप्त करने के लिए दिया जाता है। इसीलिए ये सबसे ज्यादा दिए गए हैं 102 लोगों को, याद रखिएगा, ठीक है। अब देखते हैं जो padma vibhushan है वो सात लोगों को जो दिया गया है ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहीं से जो है ये सात लोगों के नाम से ही एग्जाम में क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है। पद्मश्री से इसलिए नहीं पूछा जाता क्योंकि वो बहुत ज्यादा लोगों को दिया जाता है। आप देखिए यहाँ पर 102 लोगों के नाम याद रखने आपको बड़ा मुश्किल होगा। तो सात जो है padma vibhushan और padma bhushan दस, इन लोगों के नाम आपको याद रखने हैं, ठीक है। तो पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, वो नाम है शिंजो आबे, जिनको padma vibhushan दिया गया है, जन सेवा के क्षेत्र में दिया गया है और ये जापान के हैं, ठीक है। तो ये नाम आपको याद रख लेना है। देखिए जापान के पूर्व प्रधानमंत्री शिंजो आबे को जन सेवा के क्षेत्र में उत्कृष्ट कार्य के लिए padma vibhushan सम्मान दिया गया। उनके कार्यकाल में भारत जापान के बीच में द्विपक्षीय संबंधों में काफी प्रगति हुई थी। क्या नाम है इनका? शिंजो आबे। नाम याद रखिएगा, जन सेवा के क्षेत्र में जापान के। ये पहला padma vibhushan सबसे इंपॉर्टेंट। दूसरे इंपॉर्टेंट पे चलते हैं, एसपी बाला सुब्रमण्यम, कला के क्षेत्र में दिया गया है, तमिलनाडु के हैं ये, ठीक है। देश के प्रसिद्ध गायक एसपी बाला सुब्रमण्यम ने 50 साल की गायकी करियर में तेलुगु, तमिल, कन्नड़, हिंदी और मलयालम में चालीस हजार से ज्यादा गाना गाए थे। उन्हें 2001 में पद्मश्री और 2011 में पद्म भूषण से नवाजा जा चुका था। उनका निधन 25 दिसंबर 2020 को हुआ, इसलिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये मरणोपरांत है, याद रखिएगा। एसपी बाला सुब्रमण्यम मोस्ट इंपॉर्टेंट है, नोट डाउन कर लीजिए कॉपी में चाहे कहीं पे भी, ठीक है। तीसरे की तरफ चलते हैं, डॉक्टर बेलबे मुनप्पा हेगड़े, ठीक है, चिकित्सा के क्षेत्र में इनको दिया गया है, जो कि तमिलनाडु के हैं। डॉक्टर बेल्ले मुनप्पा हेगड़े कर्नाटक के प्रसिद्ध हृदय रोग विशेषज्ञ हैं। वे शिक्षाविद, प्रेरक, वक्ता और लेखक भी हैं। उन्होंने चिकित्सा पद्धति और नैतिकता पर कई किताबें लिखी है। उन्हें 2010 में पद्म भूषण अवार्ड दिया गया था, ठीक है। चौथा है नरिंदर सिंह कपानी, विज्ञान और प्रौद्योगिकी क्षेत्र में इनको दिया गया है और ये यूएस के हैं, ठीक है, कहाँ के हैं? यूएस। भारतीय मूल के अमेरिकी भौतिक वैज्ञानिक, उन्हें फोर्ब्स मैगजीन ने businessman of the century edition में अनसंग हीरोज के तौर पर नामित किया था। उन्होंने उन्हें 1956 में फाइबर ऑप्टिक्स शब्द का इजाद भी किया था। नरेंद्र सिंह कपानी, जो कि यूएस के हैं और भारतीय मूल के हैं, ठीक है, तो ये भी याद रखना है आपको। पांचवा है मौलाना वहीदुद्दीन खान, इनको अध्यात्म के क्षेत्र में दिया गया है padma vibhushan, जो कि दिल्ली के हैं, प्रसिद्ध इस्लामिक विद्वान और शांति कार्यकर्ता हैं। उन्हें सोवियत संघ के द्वारा राष्ट्रपति मिखाइल ने डेमी ग्रुस्पिस इंटरनेशनल अवार्ड से भी सम्मानित किया था। उन्हें 2000 में padma bhushan से भी सम्मानित किया जा चुका है। तो मौलाना वहीदुद्दीन खान padma vibhushan जो कि दिया गया है, सात लोगों में से एक नाम है, तो याद रखिएगा। छठवें नाम की तरफ चलते हैं, बीबी लाल, पुरातत्व इनका जो है क्षेत्र है, जिसके लिए इनको padma vibhushan दिया गया है और दिल्ली के हैं ये। दिल्ली के प्रसिद्ध पुरातात्विक बीबी लाल भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण के महानिदेशक रह चुके हैं, तो याद रखिएगा। सातवां सुदर्शन साहू, मोस्ट इंपॉर्टेंट है सुदर्शन साहू। मैंने जो दो दो नाम आपको बताए ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ऊपर शिंजो आबे का और सातवां सुदर्शन साहू। इनको आप बहुत अच्छे से जानते हैं, कला के क्षेत्र में उड़ीसा के हैं ये, सैंड आर्टिस्ट हैं, रेत से ये जो है चित्रकारी करते हैं, तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इनका नाम याद रखिएगा। उड़ीसा के सुदर्शन साहू प्रसिद्ध मूर्तिकार हैं, वे पौराणिक कथाओं के आधार पर रेत की मूर्तियों को ढालने में माहिर हैं। उनकी बनाई कलाकृति की प्रदर्शनी देश विदेश में प्रसिद्ध है। उन्हें padma shri से सम्मानित किया जा चुका है पहले भी। तो सुदर्शन साहू को इस बार दिया गया है padma vibhushan, तो नाम याद रखिएगा। और ये एग्जाम में आपको पूछा जा सकता है, दो नाम शिंजो आबे और सुदर्शन साहू, ठीक है, नाम याद रखना है आपको। अब इसके बाद में आते हैं, देखिए यहां पर है padma bhushan, जो कि कितने लोगों को दिया गया है, यहां से दस लोगों को दिया गया है। padma bhushan दस, padma vibhushan सात और padma shri एक सौ दो। ये डाटा अगर आपको याद हो जाता है तो आपको सारे नाम याद करने में बड़ा ही आसानी होगा, ठीक है, तो एक बार याद कर लीजिएगा। देखिए पहला नाम इसके अंदर में कृष्णन नायर शांति कुमारी, कला के क्षेत्र में दिया गया है, केरल की है। तरुण गोगोई मरणोपरांत, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जा सकता है। तरुण गोगोई मरणोपरांत जन सेवा के लिए असम के हैं, ठीक है। तरुण गोगोई के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते होंगे, ठीक। इसके बाद तीसरा है चंद्रशेखर काबरा, साहित्य और शिक्षा के क्षेत्र में कर्नाटक के हैं। सुमित्रा महाजन, ये भी एक इंपॉर्टेंट नाम है, स्पीकर थी ये सुमित्रा महाजन, जन सेवा के क्षेत्र में दिया गया है, मध्य प्रदेश की है, ठीक है, तो इनका नाम ये भी याद रखना है। नृपेंद्र मिश्र लोक सेवा के लिए उत्तर प्रदेश। रामविलास पासवान मरणोपरांत, ये भी आप इनका बारे में अच्छे से जानते हैं, ये भी एक इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है एग्जाम के अंदर में। जन सेवा के लिए बिहार के हैं। केशुभाई पटेल जन सेवा के लिए गुजरात।
कल्बे सादिक धर्म के लिए उत्तर प्रदेश, रजनीकांत देवास श्राफ व्यापार उद्योग के लिए महाराष्ट्र और तरलोचन सिंह जनसेवा हरियाणा। तो ये 10 लोगों को दिया गया है पद्म भूषण, padma vibhushan, फिर पद्म भूषण 10 लोगों को और उसके बाद में padma shri 102 लोगों को। तो 102 लोगों के नाम तो मैं आप लोगों को नहीं बताने वाला, यहां पर जो है अब आप लोगों को खुद जाकर जो है 102 लोगों के नाम एक बार देख लेना है, क्योंकि बहुत लंबा हो जाता है, ठीक है। पीडीएफ ये बहुत ज्यादा लंबा बड़ा हो जाता था, इसलिए 102 लोगों के नाम आपको खुद देखने हैं वहां पर जाकर, और जो इंपॉर्टेंट लगे उसको एक बार देख लीजिएगा, क्योंकि 102 नाम आप याद नहीं कर सकते हैं, तो कोई एक अच्छा आपको लग रहा होगा तो आप याद कर लीजिएगा उसमें से, ठीक है। बाकी ये दोनों चीजों को तो याद कर लीजिए, क्योंकि क्वेश्चन जो है वो यहीं से पूछे जाने हैं, ठीक है, इतने में से ही padma vibhushan या पद्म भूषण से। padma shri से अगर पूछ लिया गया तो वो आप लोगों के लिए थोड़ा सा दिक्कत हो जाएगा। 102 लोगों के नाम है, आप एक बार देख के जरूर जाइएगा, ठीक है। बाकी ये लोग के नाम तो याद कर लीजिए। अब देखते हैं कुछ प्रश्न, ठीक है। तो मेरे साथ साथ आप लोगों को भी जो है ये प्रश्नों के उत्तर देते चलना है। तो पद्म पुरस्कार के कितने प्रकार होते हैं? अभी मैंने आपको बताया, पहला जो होता है पद्म पुरस्कार वो होता है padma vibhushan, दूसरा जो होता है वो होता है पद्म भूषण, और तीसरा जो होता है वो होता है padma shri. तो यहां पर कितना जाएगा? तीन प्रकार होते हैं पद्म पुरस्कार के। पद्म पुरस्कार के तीन प्रकार होते हैं, padma vibhushan, पद्म भूषण और padma shri. दूसरा क्वेश्चन है कि पहली बार पद्म पुरस्कार कब प्रदान किए गए? मैंने आपको शुरू में बताया था कि उन्नीस सौ चौवन में 2 जनवरी, याद आया हुआ आपको, राष्ट्रपति इनको प्रदान करते हैं। सही आंसर क्या होगा? उन्नीस सौ चौवन। यह सम्मान भारत के राष्ट्रपति द्वारा दिया जाता है। इस सम्मान की स्थापना 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन में की गई थी। तीसरा प्रश्न, 2021 में padma vibhushan कितने लोगों को सम्मानित किया गया है? मैंने इसलिए बोला आप लोगों को कि ये एकदम रट लीजिए, अगर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करते चलिए, आप लोगों को मालूम है तो। 2021 में padma vibhushan कितने लोगों को दिया गया? तो वो दिया गया सात लोगों को। कितने लोगों को? सात लोगों को दिया गया है। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा? सात। इस बार सात हस्तियों को padma vibhushan, दस को पद्म भूषण और 102 को padma shri पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। अब मैंने इतना चिल्लाने चिल्लाने के बाद में आप लोगों को मैंने बार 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 बोला है तो आपको याद हो ही गया होगा। फिर से एक बार देखिए, padma vibhushan जो है वो सात लोगों को, पद्म भूषण जो है वो दस लोगों को और padma shri जो है वो 102 लोगों को जो है वो दिया गया है। तो ये याद रखिए, डाटा इंपॉर्टेंट है। 2021 में पद्म भूषण से कितने लोगों को सम्मानित किया गया? दस लोगों को। 2021 में padma shri से कितने लोगों को सम्मानित किया गया? तो 102 लोगों को। यही सब चीजें तो जो है एग्जाम में पूछा जाता है। भारत का पहला सर्वोच्च नागरिक सम्मान कौन सा है? अब देखिए मैं इसको इतने देर से चिल्ला रहा हूं, आप लोगों को तो मालूम पड़ ही गया होगा। नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताइए। पद्म पुरस्कार को कौन प्रदान करता है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर बताइए। अभी भी कई बार इसको जो है दोहरा चुके हैं।
आठवां है, पद्म पुरस्कार को किस वर्ष नहीं दिया गया था? तो पद्म पुरस्कार को जो है वो 1970 से 1980, उन्नीस सौ तिरानवे से उन्नीस सौ संतानवे, तो यहाँ पर जो आएगा ये दोनों में जो है वो पद्म पुरस्कार जो है वो नहीं दिए गए थे, तो एक और दो दोनों सही हैं। ठीक है, तो ये रहा आज का वीडियो। अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करिएगा, अगर चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जो क्वेश्चन पूछे गए हैं उसके नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करिएगा। देखिए इससे रिलेटेड और भी प्रश्न जो है वो बनेंगे तो उसको बाद में जो है वो कर लेंगे, अभी इतना ही इंपॉर्टेंट है तो ये डाटा कम से कम आप याद कर लीजिए। ठीक है, थोड़ी तबीयत खराब है, मैं कमेंट सेक्शन पढ़ रहा हूँ सबके, बहुत सारे वीडियोस बनाने की डिमांड है, लेकिन ये तबीयत के कारण मैं नहीं कर पा रहा हूँ। ये वीडियो भी बड़े मुश्किल से जो है वो बनाया अभी, तो आप थोड़ा सा एडजस्ट करिए। ये थोड़ी तबीयत ठीक हो जाने के बाद में कंटिन्यू वीडियोस अच्छे से अपलोड कर दिए जाएंगे। ठीक, तो आज के वीडियो में इतना ही था। जय हिंद, जय भारत।